हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग? तो गाइज फिर से मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो के अंदर आप बात करेंगे किस तरह अपना CT scan काम करता है। आप कोई फिजिक्स वगैरह तो इसके अंदर पढ़ेंगे नहीं, लेकिन आप इतनी सिंपल वर्किंग पढ़ लेंगे कि जिससे एक रेडियोग्राफर या फिर बोल सकते हो एक जो सिंपल जो पर्सन है ना, जो CT scan करवाने जा रहा है, उसको समझ आ जाएगा कि हाँ इस तरह अपना CT scan काम करता है और ये ये इसके अंदर चीज़ें होती है। तो चलिए गाइज अभी आप स्टार्ट करते हैं। During a CT scan the patient lies on a table that moves through donut like ring known as gantry. अभी पहले जो पिछले वीडियो में अपन क्या बात की थी, आप पेशेंट को एक टेबल पे लिटा देते हैं ना। अभी वो टेबल पर लिटाने के बाद क्या करेंगे, वो एक टेबल ना एक डोनट शेप रिंग होगी, उस रिंग के अंदर जाएगी वही टेबल, वो जो रिंग को बोलते हैं अपन गैंट्री, गैंट्री के अंदर वो टेबल जा रही है, जिसको आप बोल सकते हो कोच बोल सकते हो। ये अलग अलग अपनी जो मशीन है होती है ना, जी ई की हो गई या फिर ये सिग्मा की हो गई, सीमेंस की हो गई, तो इनके अकॉर्डिंग अलग अलग इनके नाम होते हैं। वो उनके लिए जैसे आप बात करेंगे ना फिजिक्स की, तो उसके अंदर ये चीज़ आप रीड कर लेंगे। देन कह रहा है कि the gantry has an X-ray tube that rotate around the patient while shooting narrow beam of X-ray through the body. The X-ray are pick up by the digital detector directly opposite the source. तो इसमें ये बात कर रहा है, सबसे पहले अपन क्या क्या पेशेंट को टेबल पे लेटा के उसको गैंट्री चला दी, तो गैंट्री चलाएंगे तो वो टेबल उसके अंदर जाएगी, अंदर जाएगी तो उस गैंट्री के अंदर एक एक्सरे ट्यूब लगी है। पहले क्या करे थे, एक्सरे करे थे ना डायरेक्ट उसी से, तो वही एक्सरे ट्यूब अभी वो रोटेट हो रही है, वो घूम रही है, और ये क्या करेगी, कुछ ना कुछ रेडिएशन देगी, एक्सरे से निकालेगी, और इन्हीं एक्सरे से क्या होगी, अपनी बॉडी में इमेज आएगी। और जिस तरफ अपने को जो एक्सरे ट्यूब लगी है उसके अपोजिट में अपने डिटेक्टर्स लगी हैं, वो डिटेक्टर क्या करेंगे, इन सिग्नल्स को डिटेक्ट करेंगे। जैसे सिंपली एक्सरे में क्या करते थे, अपने पीछे कैसेट लगाते थे, सामने ट्यूब होती थी, ट्यूब से एक्सरे निकल के रेडिएशन और कैसेट पर आ रही थी ना, वही सेम चीज़ आए इसके अंदर रोटेट होगी, बस ये दोनों चीज़ होगी। Then the X-ray source complete full rotation. अब ये कह रहा है कि जैसे एक एक्सरे सोर्स आपका 360 का हो सकता है एक पूरा रोटेट करेगा तो अपने पास एक इमेज जनरेट होगी, जो इमेज होगी वो 2D होगी, और लगभग उसकी रेंज क्या होगी, 0.04 टू 0.4 इंचेस, इतनी इंचेज होगी। देख लीजिए 0.04 टू 0.4 इंचेस मान के चल सकते हैं, 1 से 10 mm की थिक हो सकती है। जैसे अपने को बोल सकते हैं ना 5 mm की चाहिए, 3 mm की, 2 mm की, 6 के 7 के mm की, तो वो चीज़ यहाँ डिफाइन होती है। देन कह रहा है कि अभी कंप्यूटर क्या करेगा, इसी 2D को क्या करेगा, 3D के अंदर कन्वर्ट कर देगा, ये फिर उसको रिकॉन कर देगा। और देन ये 3D में आने के बाद डॉक्टर को भी एक पॉइंट मिल जाएगा कि हाँ यार पेशेंट को कहाँ कहाँ दिक्कत है, तो ये सारी चीज़ वो एक्सप्लोर कर लेगा। देन ये इस स्कैन के अंदर अपना लगभग टाइम लग सकता है 10 से 15 मिनट, 15 मिनट मैक्सिमम लेके चल सकते हो, बाकी अपना डिपेंड करता है कि कौन सी बॉडी का एरिया आपका स्कैन हो रहा है। देन कह रहा है कि कई बार अपने को कॉन्ट्रास्ट देना पड़ता है। किस केस में कॉन्ट्रास्ट देंगे, जिस टाइम अपने को कोई ज़्यादा अबनॉर्मलिटी है, पेशेंट को ज़्यादा दिक्कत है तो उसको एक्सप्लोर करेंगे ना, उस केस के अंदर आप कॉन्ट्रास्ट देंगे। देन कह रहा है कि ये सोल्यूशन क्या करेगा, कॉन्ट्रास्ट के अंदर आयोडीन होगा या फिर बेरियम होगा, और ये क्या किस तरह आप पेशेंट को दे सकते हैं। सबसे पहले ओरली पिला देंगे, रेक्टली दे सकते हैं एंड देन इंजेक्टेड आईवी के थ्रू उसको पेशेंट को दे सकते हैं। किस तरह का अपने को टारगेट टिश्यू में कौन से बॉडी रीजन का पार्ट को स्कैन करना है, ठीक है। अगर गैस्ट्रो वाला हो तो लगभग आप ओरली देंगे, मेन एक ओरली होगा, रेक्टल भी दे सकते हैं और आईवी तो देंगे ही। तो ये डिपेंड करता है, आपको रेडियोलॉजिस्ट बता देगा कि हाँ आपको इस तरह कॉन्ट्रास्ट दिया जाएगा, वो सारी चीज़ आपको एक्सप्लेन कर दी जाएगी। देन कह रहे हैं कि the material in the solution work temporary alternating how X-ray certain make the tissue. और ये कॉन्ट्रास्ट क्या करता है, जैसे अपने को जैसे अपने एक तो ब्लैक एंड व्हाइट इमेज दिखेगी लेकिन उसको एक ब्राइट कर देगा, कुछ उसको अल्टर कर देगा, जो रिजल्ट दिखेगा ना उसके अंदर कुछ ना कुछ ब्राइटनेस ऐड कर देगा और उस ब्राइटनेस से अपने को कुछ डिफरेंस दिखेगा, या फिर बोल सकते हैं उसको कलर ग्रेड कर देगा, कलर ग्रेड में अपने को पता चल जाएगा यहाँ पेशेंट को यहाँ दिक्कत है। और इसी कॉन्ट्रास्ट के थ्रू अपने को ये नॉर्मली पता चल जाएगा कि कौन सा नॉर्मल टिश्यू है एंड कौन सा अबनॉर्मल टिश्यू है। तो इसमें अपने को ज़्यादा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, जैसे अपन कॉन्ट्रास्ट देंगे अपने को वाइट वाइट चमकीला पदार्थ अपने को जो सब्सटेंस दिखेगा। देन कह रहा है कि CT scan को अपन क्या कहते हैं, कोई भी पिन पॉइंट इन्फेक्शन हो गया, कोई मसल डिसऑर्डर है, बोन फ्रैक्चर्स हो गई, कैंसर, ट्यूमर या फिर कोई और अबनॉर्मलिटी, मेनली ये ब्रेन वाले रीजन्स की होगी तो एमआरआई भी करवाते हैं, लेकिन सीटी में भी ये चीज़ अपन देखते हैं लगभग। और कोई इमरजेंसी सिचुएशन है तो ये क्या कहते हैं, एक सीटी एक लाइफ सेविंग टूल है। इसके अंदर क्या करता है, क्योंकि अगर मान लो कोई ट्रॉमा का पेशेंट है, उसको कोई ब्लड वगैरह लीक हो रहा है, बोल सकते हो हेमरेज वगैरह पेशेंट है, तो अपन उसका ब्रेन की CT scan की और उसकी स्कैन करते उसके प्रिंट आउट देके अपने को पता चल जाएगा हाँ यार यहाँ यहाँ पेशेंट को दिक्कत है, और उसी टाइम उसकी सर्जरी की जा सकती है और उसकी लाइफ को भी अपन बचा सकते हैं। तो कुछ इस तरह से अपनी सीटी काम करती है। सीटी में सिंपली पेशेंट को लिटाया, गैंट्री घूमेगी, रेडिएशन निकलेगी, फिर वो डिटेक्टर से कैच होगी, कैच होने के बाद उसको क्या करेंगे आप, सिस्टम में आ जाएगी कंप्यूटर से टू डी, टू डी से फिर थ्री डी को आप रिकॉन कर देंगे ना, थ्री डी में आ जाएगी, थ्री डी से फिर अपने को जो भी इमेजिंग है रेडियोलॉजिस्ट है वो चेक करके आपकी रिपोर्ट दे देगा और उस रिपोर्टिंग के बेस पे आपको मेडिसिन वगैरह मिल जाएगी। तो सिंपली ये इस तरह काम करती है ये CT scan. Okay, thank you friends, have a nice day. अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मेरे को Instagram पे पूछ सकते हो, यूट्यूब पे भी कमेंट कर सकते हो, लेकिन यहाँ कई बार क्या होता है कमेंट डिसअपीयर हो जाते हैं, लेकिन Instagram पे अगर मैसेज कर दोगे ना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, या फिर आप Instagram पे डॉक्टर इनसाइड सर्च करोगे तो अपना पेज आ जाएगा, डॉक्टर इनसाइड vivek ChhimPa को जिस तरह से आपको दिख जाएगा वहाँ, तो वो अपना ही पेज है। Okay, thank you friends, have a nice day.